हर हर महादेव सभी मित्रों को welcome to electronic study YouTube channel. सभी को सुप्रभात। डेली करंट अफेयर्स की श्रृंखला में आज ये हमारी 59 नंबर की वीडियो है और रोज़ की तरह ही आज भी अपने सेशन के लास्ट में जो हमने कल करंट अफेयर्स पढ़ा था उसका भी रिवीजन करेंगे। और जैसा कि आप सभी जानते हैं आज है 19 अगस्त, तो आज के महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स को भी देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना सेशन और देखते हैं पहला करंट अफेयर। पहला दिया हुआ है राजीव गांधी ग्रामीण भूमिहीन मजदूर न्याय योजना के बारे में। तो ये अभी हाल ही में कहाँ शुरू की गई है, तो ध्यान रखिएगा राजीव गांधी ग्रामीण भूमिहीन मजदूर न्याय योजना, इसकी शुरुआत की गई छत्तीसगढ़ राज्य में। अब यदि करंट से रिलेट किया जाए तो अभी कल ही मैंने आपको बताया था कि यहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं इन्होंने अभी हाल ही में घोषणा की है कि छत्तीसगढ़ में नए चार ज़िले बनाए जाएंगे और अठारह नई तहसीलों का भी निर्माण किया जाएगा। और जो ये चार ज़िले थे इनका नाम था मोहला मानपुर, दूसरा था सक्ती, तीसरा था सारनगढ़ और चौथा था मनेंद्रगढ़। तो ये चार नए ज़िलों की बनने की घोषणा की गई थी। इसके अलावा अठारह नई तहसीलें भी थी। और इसके अलावा मैंने आपको छत्तीसगढ़ के बारे में एक चीज़ और बताई थी कि सामुदायिक वन संसाधन अधिकारों को मान्यता देने वाला भी पहला राज्य भारत का छत्तीसगढ़ बन गया है। और यदि वर्तमान की बात की जाए तो वर्तमान में जो छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री हैं ये हैं भूपेश बघेल और जो गवर्नर हैं यहाँ की वो हैं अनुसुईया उइके। तो इतने तथ्य आप छत्तीसगढ़ के विषय में ध्यान रखिएगा। अगला देखते हैं, अभी हाल ही में घोषणा की गई है केंद्रीय कौशल विकास और उद्यमिता राज्य मंत्री जो कि वर्तमान में है राजीव चंद्रशेखर के द्वारा कि वर्ष 2024 तक भारत के लगभग 6 लाख गांवों को इंटरनेट कनेक्टिविटी मिल जाएगी। तो ये जो वर्ष दिया हुआ है ये महत्वपूर्ण है, ध्यान रखिएगा कि वर्ष 2024 तक जो भारत के लगभग 6 लाख गांव होंगे वहाँ पर इंटरनेट कनेक्शन पहुँच जाएगा। अगला देखते हैं, अगला दिया हुआ है जम्मू कश्मीर विश्वविद्यालय ने अभी घोषणा की है कि अपने व्यायामशाला और जो इंडोर खेल सुविधा हॉल है इसका नाम वो पीवी सिंधु के नाम पर रखेगा। पीवी सिंधु जो कि एक बैडमिंटन खिलाड़ी हैं, इन्होंने अभी हाल ही में जो टोक्यो ओलंपिक हुए हैं उसमें कांस्य पदक जीता है। इसके अलावा जो 2016 में रियो में ओलंपिक हुए थे उसमें इन्होंने रजत पदक जीता था। और इस प्रकार पीवी सिंधु पहली भारतीय महिला बन गई हैं जिन्होंने ओलंपिक में दो पदक जीते हैं। तो इनका नाम ध्यान रखिएगा कि इनके नाम पर जो जम्मू कश्मीर विश्वविद्यालय है उसने अपनी व्यायामशाला और इंदौर खेल सुविधा, माफ़ी चाहेंगे, इंडोर खेल सुविधा हॉल का नाम रखने का निर्णय किया है। अब जम्मू कश्मीर की बात हुई है तो जैसा कि आपको पता है यहाँ के जो लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं वर्तमान में वो है मनोज सिन्हा। तो इनके द्वारा भी हाल ही में एक घोषणा की गई थी कि यहाँ पर बंगस आवाम मेला मनाया जाएगा।
और इसके अलावा जो जम्मू कश्मीर की एक सौ उनचास वर्ष पुरानी दरबार मूव परंपरा थी, इसको भी अभी कुछ दिन पहले समाप्त कर दिया गया है। अगला देखते हैं मीराबाई चानू के बारे में। तो ये एक वेट लिफ्टर हैं और इन्हें एमवे इंडिया ने एमवे और इसकी न्यूट्रीलाइट जो रेंज है इसका भी हाल ही में ब्रांड एम्बेसडर घोषित किया है। मीराबाई चानू के विषय मैंने आपको बताया था, इन्होंने टोक्यो ओलंपिक में उनचास किलोग्राम महिला वर्ग में 202 किलोग्राम भार उठाकर रजत पदक अपने नाम किया था और इस प्रकार ये टोक्यो ओलंपिक में भारत को पदक दिलाने वाली पहली खिलाड़ी बन गई थी। और किस क्षेत्र से संबंधित है, जैसा कि मैंने आपको बताया, भारोत्तोलन से। तो अभी हाल ही में इन्हें एमवे और इसकी न्यूट्रीलाइट रेंज का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। अगला देखते हैं गाजियाबाद के बारे में। ब्रिटिश कंपनी हाउस फ्रेश ने एक रिपोर्ट जारी की है जिसमें यह बताया गया है कि वर्ष 2020 में जो दुनिया का दूसरा सबसे प्रदूषित शहर बन गया है वो है गाजियाबाद। और यदि आपसे पूछा जाए कि जो सबसे प्रदूषित शहर है इसमें पहले नंबर पर कौन है, तो ये है सिंजियांग प्रांत शहर का जो होतान, माफ़ी चाहेंगे, सिंजियांग प्रांत का जो होतान शहर है चीन का, यह पहले स्थान पर है और ये सबसे ज़्यादा प्रदूषित है। और अब दूसरे नंबर पर हो गया है गाजियाबाद। इसके अलावा यदि करंट से रिलेट किया जाए तो मैंने आपको बताया था कि यही कंपनी ब्रिटिश हाउस फ्रेश, इसने भी एक रिपोर्ट जारी की थी, तो इसमें जो सबसे प्रदूषित देश था वो बना था बांग्लादेश, जिसके बारे में मैंने आपको पहले बताया है, तो उसका नाम भी आप ध्यान रखिएगा। अगला देखते हैं, अगला है रौनक साधवानी के बारे में। तो अभी हाल ही में इन्होंने इटली में आयोजित स्प्लिंगरोवर्ग ओपन चेस टूर्नामेंट को जीत लिया है। और यदि बात की जाए वर्तमान में ये कितने वर्ष के हैं, तो ये 19 वर्ष के हैं। अब यहाँ पर शतरंज की बात हुई है तो कुछ अन्य तथ्य जान लेते हैं। जैसा कि मैंने आपको वंतिका अग्रवाल के बारे में बताया था कि इन्होंने भी हाल ही में जो राष्ट्रीय महिला ऑनलाइन शतरंज का खिताब था वो जीता था। इसके अलावा अभी कल ही मैंने आपको हर्षित राजा के बारे में बताया है जो हमारे उनहत्तरवें नंबर के ग्रैंड मास्टर बन गए हैं। और इसके अलावा स्पार्कसन ट्रॉफी 2021 की बात की जाए तो अभी हाल ही में इसको जीत लिया है विश्वनाथन आनंद ने, जिन्हें पहला राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार दिया गया था। और यदि शतरंज दिवस की बात की जाए तो प्रत्येक वर्ष हम इसे 20 जुलाई को ऑब्जर्व करते हैं और शतरंज की शुरुआत अपने भारत देश से ही मानी जाती है। और मैंने आपको फीडे वर्ल्ड कप 2021 के बारे में बताया था, तो इसमें विजेता रहे थे क्रीजी स्तोफ डूडा। और किसको हराकर ये विजेता बने थे, तो सर्गेई कार्जाकिन उप विजेता के रूप में रहे थे, जिसको हराकर क्रीजी स्तोफ डूडा ने फीडे वर्ल्ड कप 2021 अपने नाम किया था।
और अभी कुछ दिन पहले ही मैंने आपको अभिमन्यु मिश्रा के बारे में भी बताया था, जो विश्व के सबसे युवा ग्रैंड मास्टर बन गए हैं। और यदि आपसे पूछा जाए कि भारत के सबसे युवा ग्रैंड मास्टर कौन है, तो ये है डी गुकेश। जैसा कि मैंने आपको बताया कि अभी उनहत्तरवें नंबर के जो ग्रैंड मास्टर बने हैं वो बने हर्षित राजा। और यदि आपसे पूछ लिया जाए कि अड़सठवें नंबर के ग्रैंड मास्टर कौन थे, तो ये थे अर्जुन कल्याण, जो कि तमिलनाडु से संबंध रखते हैं। अगला देखते हैं, यूपी सरकार द्वारा यह निर्णय लिया गया है कि सहारनपुर के देवबंद में आतंकवाद निरोधी दस्ता यानी एंटी टेररिस्ट स्क्वाड कमांडो के लिए एक प्रशिक्षण केंद्र खोला जाएगा। तो ध्यान रखिएगा कि ये जो आतंकवाद निरोधी दस्ता है, इसके लिए प्रशिक्षण केंद्र कहाँ खोला जा रहा है उत्तर प्रदेश में, तो ये खोला जा रहा है सहारनपुर के देवबंद में। और यदि उत्तर प्रदेश के बारे में अन्य चीज़ों की बात करी जाए तो अभी यहाँ पर कुछ दिन पहले टू चाइल्ड पॉलिसी के बारे में मैंने आपको बताया था। इसके अलावा उत्तर प्रदेश का जो एक शूटिंग रेंज था, जिसका नाम अभी हाल ही में बदलकर, या यह कह लीजिए कि जो शूटर दादी के नाम से मशहूर थी चंद्रा तोमर, इनके नाम पर कर दिया गया था। और जो एक बनारस का रेलवे स्टेशन था, मंडुआडीह रेलवे स्टेशन, इसका नाम बदलकर बनारस रेलवे स्टेशन कर दिया गया है। और झांसी के एक रेलवे स्टेशन का नाम रानी लक्ष्मीबाई के नाम पर किया गया था। तो उत्तर प्रदेश के विषय में आप ये कुछ तथ्य ध्यान रखिएगा। अगला देखते हैं, अभी हाल ही में गूगल ने सुभद्रा कुमारी चौहान की 117वीं जयंती पर डूडल बनाकर उन्हें सम्मानित किया है। तो गूगल ने ऐसा किया इतना महत्वपूर्ण नहीं है, परंतु ये आप ध्यान रखिएगा कि इस वर्ष जो सुभद्रा कुमारी चौहान है उनकी 117वीं जयंती मनाई गई है। अगला देखते हैं माकी काजी के बारे में। तो अभी हाल ही में इनका निधन हो गया है उनहत्तर उनहत्तर वर्ष की आयु में। और ये जो माकी काजी हैं इन्हें क्यों जाना जाता है या किस क्षेत्र से संबंधित है, तो आपने देखा होगा कि न्यूज़पेपर में भी एक पहेली सुडोकू आता है, तो उसके निर्माता माकी काजी को ही माना जाता है, या यूँ कह लीजिए कि father of puzzle sudoku Maki Kaji को माना जाता है। और ये जापान से संबंध रखते हैं। और देखिए यहाँ पर निधन की बात हुई है, तो मैंने आपको बताया था गेर्ड मुलर के बारे में, जो कि पूर्व दिग्गज फुटबॉलर थे, तो इनका भी हाल ही में निधन हो गया था। इसके अलावा कमोडोर कासरगोड पटना सिटी गोपाल राव, इनका भी निधन हुआ था, जिन्होंने तो 1971 के युद्ध में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। इसके अलावा फ़कीर आलमगीर, जो कि बांग्लादेशी गायक थे, गोपाल भेंगरा पूर्व हॉकी खिलाड़ी, बालाजी तांबे के बारे में मैंने आपको बताया था, जो कि आयुर्वेदिक डॉक्टर और योग प्रस्तावक थे, इनका भी अभी निधन हो गया है। सरन्या शशि मलयालम अभिनेत्री थी। पद्मा सचदेव हिंदी और डोंगरी भाषा की लेखिका और कवयित्री थी। S S Babu Narayan Olympian footballer थे। नंदू नाटेकर ये बैडमिंटन खिलाड़ी थे। इसके अलावा नेल्लीयोड नंबूदरी, जो कि एक मशहूर कथकली कलाकार थी। तो यह कुछ महत्वपूर्ण नाम हैं जिनका भी हाल ही में निधन हो गया है।
अगला देखते हैं नारायण कार्तिकेयन के बारे में। तो इन्हें JK tyre and industries limited का भी हाल ही में ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। अगला दिया हुआ है महात्मा गांधी जी के बारे में। तो अभी जो अमेरिकी संसद है इन्होंने फैसला लिया है कि महात्मा गांधी को मरणोपरांत कांग्रेस का स्वर्ण पदक दिया जाएगा और यह शायद अमेरिका का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है। और जो कांग्रेस स्वर्ण पदक होगा अमेरिका का, इसको पाने वाले महात्मा गांधी पहले भारतीय बन जाएंगे। तो ये महत्वपूर्ण हो जाता है, इसे आप ध्यान रखिएगा। यहाँ पर महात्मा गांधी जी की बात हुई है तो यदि करंट से रिलेट किया जाए तो अभी हाल ही में जो विदेश मंत्री हैं एस जयशंकर, इन्होंने जॉर्जिया में महात्मा गांधी की प्रतिमा का भी अनावरण किया था, तो इसे भी आप ध्यान रखिएगा। अगला देखते हैं एक्सरसाइज कोंकण 2021 के बारे में। तो यह आयोजित हुआ है भारतीय नौसेना और ब्रिटिश की रॉयल नेवी के मध्य। और इसमें हिस्सा किसने लिया है? तो जो आईएनएस तबर है इसने एक्सरसाइज कोंकण 2021 में हिस्सा लिया है। और यदि करंट से रिलेट किया जाए तो मैंने आईएनएस तलवार के बारे में आपको बताया था, जिसने भी हाल ही में कटलेक्स एक्सप्रेस अभ्यास 2021 में हिस्सा लिया था। तो आज के इस करेंट अफेयर्स की श्रृंखला में इतना ही। अब जो हमने कल पढ़ा था एक बार उसका रिवीजन कर लेते हैं। पहला दिया हुआ है असम के बारे में। तो अभी हाल ही में यहाँ पर मवेशी संरक्षण विधेयक 2021 पारित किया गया है। यह है क्या? तो जो गैर गौमांस खाने वाले समुदायों के निवास वाले क्षेत्र होंगे वहाँ पर गौमांस की बिक्री और खरीद पर रोक लगाना इसका उद्देश्य होगा। असम की बात हुई है तो यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि बांस औद्योगिक पार्क का शिलान्यास किया गया था मुख्यमंत्री जी के द्वारा। इसके अलावा यहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं वर्तमान में हिमंत बिस्वा शर्मा, इन्होंने घोषणा की थी कि सभी राष्ट्रीय खेल पदक विजेताओं को सरकारी नौकरियां दी जाएंगी। और जो असम का कछार जिला था अभी हाल ही में इसको राष्ट्रीय स्कॉच पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। अगला हमने पढ़ा था the dream of revolution a biography of Jayaprakash. तो जयप्रकाश जो कि एक क्रांतिकारी नेता और स्वतंत्र कार्यकर्ता थे, ये इनकी जीवनी है जिसको लिखा गया है विमल प्रसाद और सुजाता प्रसाद के द्वारा। अब यहाँ पर बुक की बात हुई है तो मैंने आपको बताया था accelerating India seven years of Modi government, जिसका भी हाल ही में विमोचन किया गया है जो हमारे उपराष्ट्रपति हैं एम वेंकैया नायडू, इनके द्वारा। और इन्हीं के द्वारा एक और पुस्तक का विमोचन हुआ था कुछ दिन पहले जिसका नाम था पल्लेकू पट्टाभिषेकम, जिसको लिखा गया था याल मंचीली शिवाजी के द्वारा। और द अर्थ स्पिनर के बारे में मैंने आपको बताया था जिसकी लेखिका थी अनुराधा रॉय। और एक पुस्तक मैंने आपको बताई थी हब्बा खातून, जिसको लिखा गया था काजल सूरी के द्वारा। और एक आई थी प्रेगनेंसी बाइबल, जिसको लिखा गया था करीना कपूर खान के द्वारा। अगली थी Leopold diaries the rosette in India, यह पुस्तक थी संजय गुब्बी की। How the earth got its beauty, यह लिखी गई थी सुधा मूर्ति के द्वारा। तो ये कुछ महत्वपूर्ण पुस्तकें हैं जो मैं आपको पहले बता चुकी हूँ।
अगला हमने पढ़ा था कथा क्रांतिकारी वीरों की नामक प्रदर्शनी के बारे में, तो अभी हाल ही में इसका उद्घाटन किया गया है जी किशन रेड्डी के द्वारा, जो कि आज़ादी के अमृत महोत्सव के तहत हुआ है। और ये जी किशन रेड्डी वर्तमान में केंद्रीय संस्कृति, पर्यटन और उत्तर पूर्वी क्षेत्र के विकास मंत्री हैं। और जो ये प्रदर्शनी होगी इसमें उल्लेरी सीताराम, शहीद दिवस, चंपारण सत्याग्रह और जलियांवाला बाग से संबंधित कलाकृतियों का प्रदर्शन किया जाएगा। अगला, जैसा कि मैंने आपको बताया अभी छत्तीसगढ़ के बारे में कि यहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं भूपेश बघेल, इन्होंने घोषणा की है चार नए ज़िले बनाने की और अठारह नई तहसीलों बनाने की भी घोषणा की है। फिर हमने पढ़ा था कि अभी हाल ही में नरेंद्र सिंह तोमर ने दुनिया के दूसरे सबसे बड़े जीन बैंक का उद्घाटन किया है नई दिल्ली में। और यह जो नरेंद्र सिंह तोमर हैं ये वर्तमान में केंद्रीय कृषि व कल्याण मंत्री हैं। अगला, हर्षित राजा, जो कि उनहत्तरवें शतरंज ग्रैंड मास्टर बन गए और ये मात्र बीस वर्ष के हैं। इन्होंने व्हील मास्टर ओपन 2021 जीतकर यह उपलब्धि हासिल की है और ये संबंध रखते हैं महाराष्ट्र से। फिर हमने पढ़ा था स्मार्ट स्वास्थ्य कार्ड के बारे में, जो कि शुरू हुआ है उड़ीसा में और इसकी शुरुआत हुई है बीजू स्वास्थ्य कल्याण योजना के तहत, जिसमें तीन दशमलव पाँच करोड़ परिवारों को हेल्थ कार्ड दिए जाएंगे, जिससे प्रत्येक परिवार प्रतिवर्ष पाँच लाख रुपए तक के इलाज का लाभ ले सकेगा। और जो इस प्रकार का हेल्थ कार्ड है इसको देने वाला उड़ीसा भारत का पहला राज्य बन गया है। अगला है गेर्ड मुलर के बारे में, जो कि पूर्व दिग्गज फुटबॉलर थे, तो अभी हाल ही में इनका निधन हो गया है। यहाँ पर एक नाम और आप और ऐड कर लीजिएगा, चिन्मय चटर्जी के बारे में, तो ये भी एक फुटबॉलर थे, इनका भी अभी हाल ही में निधन हो गया है। और देखिए मैंने आपको उत्तर प्रदेश के बारे में बताया, तो एक चीज़ और आप और ध्यान रखिएगा कि अभी हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा ये घोषणा की गई थी कि जो काकोरी कांड था तो इसका नाम बदलकर अब काकोरी ट्रेन एक्शन कर दिया जाएगा, तो इसे भी आप ध्यान रखिएगा। तो आज के सेशन में इतना ही, अब हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद सभी को।